चलो आज बनाते हैं Punjabi Cholia De Paneer की सब्जी। तो जब भी हरे मटर की सीज़न जाती है ना, तभी ना धीरे धीरे हरे चने की सीज़न आ जाती है। और ये जो चने हैं ना, आपको विंटर यानी कि ठंडी के अलावा ना कोई भी सीज़न में नहीं मिलेगा। तो ठंडी ख़त्म होने से पहले फटाक से आप बना लो। तो इसके लिए ना इस तरह से हरे चने आपको मार्केट में किधर भी मिल जाएगा। तो इधर मैंने करीबन 200 ग्राम जितने हरे चने लिए हैं। तो इसको ना हमें दोनों हाथों से इस तरह से फोड़ के अंदर से ना चना निकलेगा। बस इस तरह से मैंने सारे चने अलग से निकाल के रखे हैं। आप चाहे तो इसको फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हो। तो सबसे पहले ना एक कुकर ले लो। इसके अंदर ना 200 ग्राम जितना चना छिला हुआ एक गिलास पानी डाल के थोड़ा सा नमक डाल दो स्वाद अनुसार और हाई फ्लेम में ना दो विसल बजाना है। दो विसल के बाद आप देख सकते हो जो चना है ना वो अच्छे से पक गए हैं और इसके अंदर का जो पानी है ना वो फेंकेगा नहीं, वो पानी ना सब्जी में इस्तेमाल करेंगे। तो यह सब्ज़ी हम पनीर के साथ बना रहे हैं, इसलिए मैंने इधर 100 ग्राम जितना पनीर लिया है। आप चाहे तो बिना पनीर के भी ये सब्ज़ी बना सकते हो। मैंने बिना पनीर की सब्ज़ी भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है। आप चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक ले सकते हो। पनीर के इधर मैंने छोटे छोटे टुकड़े किए हैं। एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून oil ले लो। उसके बाद हमें धीमी आंच पे ना पनीर को रोस्ट करना है। हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लो। स्वाद अनुसार नमक डाल दो। जब तक पनीर रोस्ट हुए तब तक इसका ना मसाला प्रिपेयर करते हैं। इधर मैंने ना दो चम्मच जितना दही लिया है। इसके अंदर मैंने एक चम्मच garam masala, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच मैंने हींग डाला है, एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर और दो चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। और उसके बाद हम डालेंगे आधी चम्मच जितना शक्कर। शक्कर और दही है इसलिए बैलेंस हो जाएगा स्वाद में। स्वाद अनुसार नमक डाल लो। और मैंने एक चम्मच जितना बेसन डाला है। जो चने वाला पानी था ना बस वही मैंने इस्तेमाल किया है। सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लो और हमारा जो मसाला वाला ग्रेवी है यानी कि पेस्ट है वो तैयार है। अभी हमें ऊपर से कोई भी एक मसाला नहीं डालना है। मसाले को ना अच्छे से मिक्स कर लो कि एक भी गुठलियाँ ना बचे। तो एक कढ़ाई में मैंने पाँच से छः टेबलस्पून oil ले लिया है। एक चम्मच मैंने राई डाला है, एक चम्मच मैंने जीरा डाला है, आधी चम्मच मैं डाल दूँगी हींग। तो गैस की जो आंच है हमें धीमी ही रखनी है। उसके बाद मैंने कड़ी पत्ता डाला है, दो सूखी वाली लाल मिर्च डाला है, एक तेज पत्ता डाला है। उसके बाद अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाला है। गैस को हमें धीमी आंच पर ही भूनना है। और उसके बाद मैंने इधर एक बारीक कटा हुआ प्याज डाला है, दो बारीक कटा हुआ टमाटर डाला है। सभी को हमें धीमी आंच पे भून लेना है और थोड़ी देर के लिए हमें दो मिनट तक ना ढक के रख देना है। जब तक ना टमाटर और प्याज है सॉफ्ट ना हो जाए ना तब तक हमें भून लेना है। तो इसे साइड में ना हम देख लेते हैं हमारा जो पनीर है धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो हमारा पनीर भी अच्छे से पक गया है।
दो मिनट के बाद आप देख सकते हो टमाटर और प्याज है, वो बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। उसके बाद हमने जो ग्रेवी प्रिपेयर किया था ना मसाला वाला, वही डाल देना है। बस अभी ऊपर से एक भी मसाला नहीं डालना है। आप चाहे तो थोड़ा सा जो बच गया था ना चने में, वो वाला पानी आप इस्तेमाल कर सकते हो। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल सकते हो। तो इधर ना मैंने आधा से भी थोड़ा सा ग्लास मैंने पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं इस्तेमाल किया है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकती हो कि oil ना सेपरेट हो गया है। oil जब भी सेपरेट हो जाएगा ना, तभी ऊपर से आप पके हुए चने और पनीर ऊपर से डाल लो। अगर इस स्टेज पे ना आपको पनीर नहीं डालना है ना तो बस चने डाल के ना अच्छे से मिक्स कर लो। आपकी सब्जी ना हरे चने वाली सब्जी तैयार हो जाएगी। ये सब्जी ना बहुत ही बेहतरीन लगती है। तो जैसे हम मटर को स्टोर करते हैं ना, वैसे ही हम हरे चने को भी लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं फ्रीज़र के अंदर। तो आप इसको कोई भी सीज़न में खा सकते हो, क्योंकि आपको हरे हरे मटर ना ताज़ी मार्केट में सिर्फ विंटर में मिलेगा। अगर आपको विंटर के अलावा भी आपकी इसकी सब्जी बनाना है तो आप इसको स्टोर करके आराम से रख सकते हो। बस हरे मटर को ना आपको छीनना पड़ेगा। तो बन गई हमारी पनीर चोलिया दी सब्जी विद पंजाबी तड़का फ्राई। तो देर किस बात की, आप फटाक से मार्केट जाओ और चने लेकर आओ। और इस तरह से रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। वैसे ये सब्जी ना आप पराठा के साथ, पूरी के साथ, नान के साथ और चावल के साथ तो बेस्ट है, बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो एक बार इस तरह से ना बना के ज़रूर देखना और कमेंट में मेरे को बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। लाइक, शेयर और subscribe my channel. Thank you.